Nothing is permanent. Nothing is permanent इसका Hindi अर्थ होता है कुछ भी स्थायी नहीं है। आइए दोस्तों, आज हम इस Word को समझेंगे एग्जाम्पल के साथ। Nothing is permanent in this world. इसका Hindi अर्थ होता है इस दुनिया में कुछ भी स्थायी नहीं है। इसी तरह सेकंड एग्जाम्पल है हमारा, आज जहां आप हैं कल वहां कोई और था और आने वाले कल में वहां कोई और होगा। यही सच है, यहाँ कुछ भी स्थायी नहीं है। तो दोस्तों, आप इस सेंटेंस से इस Word का मीनिंग अच्छे से समझ गए होंगे। नथिंग is permanent का Hindi अर्थ होता है कुछ भी स्थायी नहीं है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो समझ आया होगा। ऐसे ही अंग्रेजी शब्दों को Hindi में समझने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद।